राहुल गांधी को भारत जोड़ो यात्रा में राजस्थान में प्रवेश करने से पहले बड़ा झटका लग सकता है। भारत जोड़ो यात्रा 3 दिसंबर को राजस्थान में आ रही है, लेकिन इससे पहले ही कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला के बेटे और गुज्जर आरक्षण संघर्ष समिति के अध्यक्ष विजय बैंसला ने यात्रा का विरोध करने की चेतावनी दे डाली है। उनका कहना है कि सरकार ने 2019 में गुज्जर समाज के साथ जो समझौता किया था, उसको अगले 20 दिनों में पूरी तरह से लागू नहीं किया गया तो वो राहुल गांधी की यात्रा को राजस्थान में घुसने नहीं देंगे। उनकी धमकी के बाद कांग्रेस की राजनीति में बवाल मचा हुआ है। आपको बता दें कि राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट के खेमे के बीच मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर सियासी घमासान मचा हुआ है। कुर्सी को लेकर मची खींचतान में राजस्थान कांग्रेस बुरी तरीके से फंसी हुई नजर आ रही है। भीतर खाने विरोध को लेकर कांग्रेस के बड़े नेता कई बार मीडिया के सामने आकर इस बात को स्वीकार भी कर चुके हैं कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। राजस्थान में सीएम की कुर्सी को लेकर चल रही खींचतान के बीच विजय सिंह बैंसला की धमकी के अलग अलग मायने निकाले जा रहे हैं। सचिन पायलट समर्थक और ब्रिप बोर्ड के अध्यक्ष महेश शर्मा हाल ही कांग्रेस अध्यक्ष से मिले। इसके साथ ही उन्होंने विजय बैंसला और आरटीडीसी के चेयरमैन धर्मेंद्र राठौड़ का एक फोटो उन्हें देते हुए आरोप लगाया कि बैंसला राहुल की यात्रा का विरोध पायलट को डैमेज करने के लिए कर रहे हैं। इसमें गहलोत खेमे के धर्मेंद्र राठौड़ का हाथ है। वहीं उनके आरोपों पर जवाब देते हुए विजय बैंसला ने कहा कि मैं अपने समाज के युवाओं के भविष्य के लिए लड़ रहा हूं। सरकार से हुए 2019 के समझौते के मुताबिक गुर्जर समाज के लोगों के पुलिस केस खत्म करने, नौकरियों में बैकलॉग पूरा करने, रीट के 233 पदों सहित प्रक्रियाधीन भर्तियों में हक दिलवाने और देवनारायण योजना की पेंडिंग स्कॉलरशिप दिलवाने जैसी मांग के लिए लड़ रहा हूं। इसलिए राठौड़ से लेकर सीएम समेत कई नेताओं और अफसरों से मिल रहा हूं। इसके साथ ही मीडिया से बातचीत में उन्होंने दोहरा भी दिया कि समझौते को लागू करवाने के लिए वे राहुल गांधी की यात्रा के विरोध की चेतावनी का कायम रहेंगे। राहुल को राजस्थान में घुसने नहीं देंगे। इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।